देश भर में फिर से कोरोना भड़ता हुआ दिखाई देना है इसी बीच एक और खबर आ रही है कि चीन में कोरोना से हाला फिर से बेकाबू हो गए है जीहां सूत्र के मताबि चीन के हवाई कहीं जाने वाले सान्या शहर में शनिवार को अधिकारियों ने लॉक्डाउन फिर से लगा लिया है इसके चलते वहां करीब 80,000 प्रेयाटक फज गई हैं अधिकारियों ने पूरे शहर में आतिहात बरतने के निर्देश दिये हैं शनिवार सुभा से सान्या शहर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर भी पावंदी लग गई है और लोगों के आवज जाही पर भी रोक लगाई जाने ही है सान्या शहर में अबादी 10 लाग से भी कहीं ज्यादा है देश के दक्षरी टटपड इस्थित हैनन प्रांत की डाजुधानी सान्या एक टूरिस्ट स्पॉट है सीबीच आपको में ताने हजारों के संख्या में टूरिस्ट भी फस गए हैं और बहुत से लोगों को परिशानियों का सामना भी करना पाका है आपको जानकारी के अनुसार बता दें कि कोरोना के मामनों में आए एक अच्छानक उच्छाल ने चीन को परिशानियों के अंदर डाल दिया है जिसके करण चीन को शेहर के अंदर एकदम से लॉकडाउन लगाने की जरूरत पड़ गई है लिगना आखरी में यहां इध्यान देने वाली बात यह है कि क्या चीन में बेकाबू होता करोना फिर से दुनिया भर को परिशानियों में डाल सकता है हमेशा जुड़े रहने के लिए देखते रही पंजाब केसरी डॉक्र